बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं हूं रज़ा बुखारी और आप देख रहे हैं bukhari speaks YouTube channel. तो व्यूअर्स, आज मैंने सोचा आपके लिए एक वीडियो बनाता हूं जिसमें आपको बताऊं कि गवर्नमेंट जॉब आप किस तरह से हासिल कर सकते हो। आप किसी भी गवर्नमेंट के महकमे में, किसी भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में अगर आपने जॉब हासिल करनी हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आपके लिए मैंने कोशिश की है इस वीडियो को बनाने की, तो इसमें कुछ ऐसी चीज़ें मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ जो आपको हर जॉब में हेल्प देंगी, मदद देंगी, चाहे आप किसी भी जॉब को हासिल करना चाहते हो। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले तो ये है कि आप किसी भी चीज़ को पढ़ें, गौर से पढ़ें, देखें, किताब रीडिंग, बुक रीडिंग की आदत डालें, किताब पढ़ें, हर सूरत में हर हाल में आपको किताब पढ़ना होगी। दूसरी बात ये है कि आप हमेशा अपना रूटीन बना लें ख़बरें सुनने का। ख़बरें सुननी है आपने हर सूरत में, 3 टाइम उसको ख़बरों को सुने, सुबह दोपहर शाम सुने, रात को सोते हुए सुने, ख़बरनामा आपने ज़रूर सुनना है। आपने वेल अवेयर रहना है अपने आप से, दुनिया से, पाकिस्तान से और पूरी दुनिया में इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है, इस चीज़ को आपने अपना लेना है। हर जॉब के लिए आपका कोई भी एग्ज़ाम आता है, आपका कोई भी इंटरव्यू आता है, तो उसमें आपको ये सारी सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी। उसके बाद तीसरा आपको बहुत अहम मैं पॉइंट बता देता हूँ, वो ये है कि जिस भी डिपार्टमेंट के लिए आप जा रहे हो, अप्लाई कर रहे हो, उस डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए, how now होनी चाहिए, उसी डिपार्टमेंट के मुतल्लिका आपके पास चीज़ें होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप पुलिस में जा रहे हो तो आपको पुलिस के बारे में पता होना चाहिए, पुलिस डिपार्टमेंट की क्या हायरार्की है, पुलिस डिपार्टमेंट में क्या क्या चीज़ें होती हैं, पुलिस एक्ट क्या है, पुलिस रूल क्या है, पुलिस ऑर्डर्स क्या हैं, इसकी आपको how now होनी चाहिए। देखिए, ये चीज़ें आपकी रिटर्न में भी आ सकती हैं और यही चीज़ें फिर आपके एग्ज़ाम में आएंगी, आपके इंटरव्यू में, तो इंटरव्यू में भी यही चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। तो लिहाजा ये सारी की सारी चीज़ें आपको करनी चाहिए। अगर आप FIA के मुतल्लिक जा रहे हो तो FIA के मुतल्लिक भी आपको पता होना चाहिए, how now होनी चाहिए। अगर आपने डिटेल के साथ ये सारी चीज़ें देखनी हैं, पढ़नी हैं, तो उसके लिए फिर मैं तैयारी भी करवाता हूँ, ऑनलाइन बच्चे मुझसे तैयारी करते रहते हैं। एनी हो, आज की वीडियो में मैंने इस तरह की कोई बात नहीं करनी, सिर्फ और सिर्फ आपको वो टिप्स बताने हैं जिनसे आप कामयाब हो सकते हो किसी भी गवर्नमेंट की जॉब में।
उसके साथ ही उसका चौथा और अहम पॉइंट ये है कि आपने जो चीज़ पढ़नी है उसको इंग्लिश में भी पढ़ें, उर्दू में भी पढ़ें, दोनों तरह से दोनों मीडियम में आप पढ़ सकते हो। आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो उर्दू भी है और इंग्लिश भी है। तो इस तरह से आपको इंग्लिश में भी लिखना आना चाहिए और आपको उर्दू में भी लिखना आना चाहिए। मिसाल के तौर पर CPEC का इम्पैक्ट है जी पाकिस्तान की इकानमी के ऊपर, मईशत के ऊपर, तो आपको इसका उर्दू में भी पता होना चाहिए और इंग्लिश में भी पता होना चाहिए। तो इस तरह से आप आसानी के साथ उस जॉब के लिए होने वाले एग्ज़ाम्स में कामयाब हो जाते हो। उसके बाद ये है कि अगर आपका टेस्ट OTS लेता है, UTS लेता है, NTS लेता है, कोई भी फोरम आपका टेस्ट लेता है या डिपार्टमेंट खुद लेता है या पब्लिक सर्विस कमीशन वाले लेते हैं या कोई भी ऐसा अदारा जिसको डिपार्टमेंट डिप्यूट करता है, हायर करता है, वो आपका एग्ज़ाम लेता है, तो उसमें अगर आपने MCQs की ही तैयारी करनी है तो MCQs के बारे में ही आपको बहुत सी मालूमात चीज़ें मिल जाती हैं अगर आप करंट अफेयर, जनरल नॉलेज के साथ अवेयर हैं। उसके साथ साथ अगर आपने अखबारात से, रेडियो से, टीवी से बहुत सी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की हुई है तो उसके साथ साथ आपको बहुत अच्छी बुक्स भी साथ कंसल्ट करें। जैसा कि मैंने पहले पॉइंट में आपको बताया था, बुक रीडिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो बुक रीडिंग आपने ज़रूर करनी है, हर हाल में करनी है। उसके बाद जी जो चीज़ आपने लिखनी है उसको, जो चीज़ आपने तैयार करनी है उसको लिख के आपने मश्क करनी है। लिखने की आदत ज़्यादा से ज़्यादा डालें। मिसाल के तौर पर अगर कोई डिपार्टमेंट है तो वो आपसे रिटर्न का एग्ज़ाम लेता है, उसमें कुछ एसेज का डाल देता है, कुछ ऐसे आ जाते हैं इंग्लिश और उर्दू के, कुछ आ जाते हैं MCQs, तो वो एसेज भी आप लिख सको और MCQs भी आप लिख सको। तो इसलिए दोनों मीडियम में आपने जो तैयारी करनी है उसको आपने रिटर्न फॉर्म में लिख के तैयारी करनी है हमेशा। जब भी आप कोई एसेज पढ़ें, कोई मजमून पढ़ें, कोई टॉपिक पढ़ें, कोई टॉपिक तैयार करें तो उसको ज़रूर लिखें। लिखने से आजकल के बच्चे बहुत घबराते हैं, बहुत कतराते हैं, तो आप जितना लिखोगे उतनी ही आपकी मश्क होगी और प्रैक्टिस होगी। तो इसके मुताबिक आप अपनी तैयारी कर सकोगे। उसके बाद जी अगला पॉइंट ये है कि जो भी आप टॉपिक तैयार कर रहे हो उसके जिस भी डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस डिपार्टमेंट की आप देखो कि साबका पास्ट पेपर्स उसके कैसे हैं, किस तरह से एग्ज़ाम आया है। समटाइम ये भी होता है कि पूरे का पूरा डिपार्टमेंट का वो जो तरीक़ाकार है वो सारे का सारा वो बदल देते हैं। फ़र्ज़ किया मिसाल के तौर पर एक दफ़ा MCQ सारे के सारे आए, इस दफ़ा हो सकता है डिस्क्रिप्टिव आ जाए, लिखना पड़ जाए आपको। तो इसलिए आपने दोनों तरह से तैयारी करनी है। इस तैयारी के साथ साथ आप इस तरह कीजिए कि जितनी भी आप चीज़ें तैयार कर रहे हो उन सब के नोट्स साथ साथ तैयार करते जाओ। जब आप नोट्स तैयार कर लोगे तो उन नोट्स के साथ आपको दो फ़ायदे होंगे। नंबर एक तो जब आपका एग्ज़ाम आए उस एग्ज़ाम में आप जब बैठो तो आप सारी की सारी चीज़ें अपनी मेमोरी रिफ़्रेश कर लो, वो सारी की सारी चीज़ें आप देख लो।
दूसरा ये है कि आपको लिखने की आदत पड़ जाएगी, हैबिट पड़ जाएगी लिखने की। तो लिखने की जो आदत है वो आपके बहुत काम आएगी, आप इस तरह से आसानी के साथ पेपर हल कर लेते हो। तो इसलिए आपको लिखना और नोट्स तैयार करना बड़ा ज़रूरी है। उसके बाद जी अगला मोस्ट अहम पॉइंट ये है कि आपने बैठ के किसी टीवी के सामने, किसी स्क्रीन के सामने, किसी मिरर के सामने, शीशे के सामने बैठ के आपने प्रैक्टिस करनी है, बोलने की एक्सरसाइज करनी है, आपने अपनी हेजिटेशन, झिझक दूर करनी है। मिसाल के तौर पर आपका इंटरव्यू होता है, आप उसमें नाकाम हो जाते हो, रह जाते हो, तो उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, मेरी बहुत सी वीडियोस पड़ी हुई है चैनल पर, वो देख लीजिएगा। आपने आई कॉन्टैक्ट रखना है, सुकून के साथ बैठना है और बैठ के आपने बात करनी है, हल्की सी मुस्कुराहट चेहरे पर रख के आराम के साथ आपने बोलते जाना और सवाल का जवाब देते जाना है। तो इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, इसकी तैयारी भी आप लाजमी करें। देखिए जो चीज़ें मैं आपको बता रहा होता हूँ, बज़ाहिर ये सारी की सारी चीज़ें आपको लग रही होती हैं कि आसान है, कर लेंगे, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल इनको करना शुरू करते हो तो फिर आप आसानी के साथ वो चीज़ों पे ओवरकम कर लेते हो। आपको पता चल जाता है मेरे अंदर कितनी झिझक है, कितना मैं शाय फील करता हूँ, कितनी मैं झिझक महसूस करता हूँ। मिसाल के तौर पर आप रूटीन में अगर कोई काम कर रहे हो, रूटीन में कोई गुफ्तगू कर रहे हो, तो वो वैसी ही है और आप करते जाओगे। अगर आप सामने कैमरा लगा लो तो फिर आपको ऑटोमेटिकली झिझक महसूस होगी। आप बन संवर के बात करना शुरू कर दोगे, थोड़ा आप चीज़ों को देखोगे, मैनेज करोगे, फिर आप बोलोगे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप लोग इसमें आराम के साथ, तसल्ली के साथ चीज़ें देखें, उनको काम करें। उसके साथ साथ जी आप सबको पता ही है, practice makes a man perfect. आप जितनी प्रैक्टिस करोगे, जितनी मश्क करोगे, उतने ही कामयाब हो जाओगे। तो किसी भी गवर्नमेंट की जॉब को हासिल करने के लिए आपको जो आखिरी मैं पॉइंट बताने जा रहा हूँ उस पर भी ज़रा गौर से, तवज्जो से सुन लीजिएगा। पुत्र, एक्सरसाइज बड़ी ज़रूरी है, आपकी फ़िटनेस के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। आपने सुबह सुबह उठना है या शाम को कोई एक टाइम आप मुकर्रर कर लें, आप पार्क में जाएं, खेलें, कूदें, एक्सरसाइज करें, कोई ना कोई वर्जिश का ज़रिया बनाएं, कोई स्पोर्ट्स कर लें, कोई एक्सरसाइज कर लें, बैडमिंटन खेल लें, कोई आप क्रिकेट खेल लें, कोई इस तरह की कोई ना कोई आपकी एक्टिविटी हो, because आपका फिज़िकली फ़िट होना बहुत ज़रूरी है। आपने अगर इस तरह की चीज़ें कर ली, आप फिजिकली अगर फिट हो गए, तो इन सब चीज़ों के साथ साथ आपकी फ़िटनेस का लेवल भी वही रहेगा, जिसकी वजह से आपको बहुत सी प्रॉब्लम्स का बचना होगा। मिसाल के तौर पर आपकी एक्सरसाइज है, उससे आपकी चेस्ट जो है, उसके बाद फिर आपके जो पुशअप्स लगाते हो आप, चिन अप्स लगाते हो आप, उसके साथ साथ रनिंग करते हो, तो इन सारी चीज़ों के साथ आपकी बॉडी तो फिट होती ही है, आपकी एक्सरसाइज में जो चीज़ें शामिल होती हैं वो भी सारी की सारी आ जाती हैं, जिसमें आपने एक्सरसाइज में इम्तहान देना होता है। मिसाल के तौर पर आप मिलिट्री में जाते हो, ISSB में जाते हो, FIA में जाते हो, तो उन सब में भी आपको वो सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। आपने वो सारी चीज़ें करनी हैं, तभी आप उसके फ़िज़िकल एग्ज़ाम से क्लियर होके गुजरोगे।
आपको पुशअप्स भी लगाने होंगे, आपको चिन अप्स भी लगाने होंगे, आपको सिटअप्स भी लगाने होंगे और एक मखसूस टाइम आपको दिया जाता है 7 या 8 मिनट, उसमें आपने 1.6 किलोमीटर या 1 माइल दौड़ लगानी होती है। तो एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है जी। हर डिपार्टमेंट में गवर्नमेंट के देखिए, जिसमें भी आप जाओगे गवर्नमेंट के हर डिपार्टमेंट में आपको सारी की सारी रनिंग, दौड़, फिजिकल फिटनेस देखी जाएगी। आपका मेडिकल होगा और उसी मेडिकल से आपकी पे शुरू होगी, तो इसलिए आपकी फिटनेस बहुत ज़रूरी है, एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। तो ये थी जी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की कि हर गवर्नमेंट की जॉब आप कैसे हासिल कर सकते हो और किस तरह से आप उस जॉब में कामयाब हो के अपनी सर्विस का, करियर का आगाज़ कर सकते हो। आपके सवाल हों, क्वेरीज हों तो आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं, आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ आपके हर कमेंट के जवाब देने की। Thank you very much जी, इंशाल्लाह मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय। पाकिस्तान जिंदाबाद।